अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं Nilofar Khan, welcome to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हैदराबाद की फेमस स्वीट डिश double ka meetha, बहुत ही टेस्टी और यम्मी है फ्रेंड्स, आप लोग ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स अगर video अच्छी लगी तो video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने ली हूँ ब्रेड की स्लाइस। तो यहाँ पे जो छोटा वाला हाफ पैकेट का ब्रेड आता है उससे मैं बना रही हूँ। तो सबसे पहले हम जो है ब्रेड की स्लाइस के जो है कॉर्नर्स को हम कट कर लेंगे, उसके बाद इसको हम पीसेस में कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स बहुत ही यम्मी और टेस्टी टेस्टी जो है मेरे चैनल पे आप लोग को स्वीट डेजर्ट भी जो है वो मिल जाएगी। अगर आप लोग ने अभी तक नहीं ट्राई किए फ्रेंड्स तो जाके आप लोग देख सकते हैं। तो इससे पहले जो है मैंने रसगुल्ले की रेसिपी को जो शेयर की थी, रसगुल्ले की रेसिपी को भी बहुत लोगों ने पसंद किया, थैंक यू सो मच. तो आप लोग अगर अभी तक नहीं देखे तो जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरह हम ये जो ब्रेड की स्लाइस को जो है हम चार पीसेस में कट कर लेंगे। तो यहाँ पे ब्रेड की स्लाइस को मैंने कट कर ली हूँ। तो जो हैदराबाद में जो ये मीठा बनता है double ka meetha, उसके लिए जो ब्रेड आता है ना फ्रेंड्स मोटी साइज में आता है। ये देखिए इतने मोटे साइज में इसको कट करके बनाते हैं। लेकिन अगर हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन नहीं है तो हम ये जो नॉर्मल ब्रेड आती है उससे हम बनाएंगे, लेकिन टेस्ट में कुछ भी फर्क नहीं आएगा फ्रेंड्स, आप लोग जरूर ट्राई करके देखना। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन में तेल को गर्म करने के लिए रख दी हूँ। आप चाहे तो इसको घी में भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे तेल में फ्राई कर रही हूँ। तो इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो ये ब्रेड की साइज बहुत ही जल्दी जल्दी फ्राई हो जाता है फ्रेंड्स। तो हम थोड़े थोड़े बैच में इसको फ्राई करके ले लेंगे। आप एक साथ मत डालें, वरना जो है एक साइड में गोल्डन कलर आएगा और एक साइड में नहीं आएगा। इसके लिए हम जितना पैन में आ सकता है उतना ही हम ब्रेड को डाल के जो है फ्राई कर लेंगे। तो ये एक एक सेकंड में जो है ब्रेड जो है फ्राई हो जा रहा था। तो आप लोग फटाफट से फ्राई हो जाएगा, तो आप एक थोड़े थोड़े बैच में इसको फ्राई करें। तो यहाँ पे देखिए इसका दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो गया है। हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के भी ब्रेड को इसी तरह फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में हम दूध ऐड, दूध ऐड करेंगे। तो double ka meetha बनाने के लिए हम एक कढ़ाई में दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ली हूँ 500 ग्राम दूध, यानी कि आधा लीटर दूध ऐड कर देंगे और थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर देंगे और चार से पाँच टेबल स्पून इसमें हम शुगर ऐड करेंगे। तो शुगर आप अपने हिसाब से टेस्ट के अकॉर्डिंगली ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए दूध में जब उबाल आ जाए तब तक हम इसको पकाना है। जब एक उबाल आ जाएगा तो गैस की फ्लेम को हमें लो कर देना है। तो यहाँ पे देखिए एक उबाल आ गया, अब गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे और चुटकी भर इसमें yellow food colour ऐड कर देंगे और हाफ टी स्पून इसमें ऐड करेंगे इलायची पाउडर। तो फ्रेंड्स अगर आपके पास आ, केसर आपको ऐड करना है तो आप इसमें केसर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे फूड कलर का इस्तेमाल करी हूँ। तो इलायची पाउडर डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस के फ्लेम को हम लो से मीडियम पे रख देंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे जो ब्रेड को हमने फ्राई किए थे वो ऐड कर देना है। तो ये देखिए जो मैंने ब्रेड को फ्राई करी थी वो इसमें हम ऐड कर देंगे और जब तक हम इसको पकाएंगे पाँच से सात मिनट के लिए, जब तक कि जो है ब्रेड को अच्छे से दूध जो है वो सोख नहीं लेता तब तक हम इसको पका लेंगे। तो पाँच से सात मिनट में जो है ये दूध जो है एकदम से आ, कम हो जाएगा और ब्रेड जो है एकदम से अब्जॉर्ब कर लेगा दूध।
देखिए दूध इसमें अच्छे से ड्राई हो जाए तब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ किशमिश। तो किशमिश डालने के बाद जो है इसके ऊपर हम थोड़ा से जो है दो से तीन टेबलस्पून घी ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप जो है ब्रेड को घी में फ्राई नहीं करेंगे और एंड में जो इस तरह से ऊपर से डालने से भी जो है घी का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप इस तरह भी कर सकते हैं, या तो आप जो है ब्रेड को डायरेक्ट घी में भी फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए दूध एकदम से रिड्यूस हो गया। अब गैस की फ्लेम को हम एकदम से धीमी कर देंगे और यहाँ पे मैंने ली हूँ दो सौ ग्राम जो है खोया लेंगे। इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा दूध, यानी कि वन फोर्थ कप की जितना हम दूध ऐड करके अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और ये हम जो है डेजर्ट के ऊपर अच्छे से डाल देंगे। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स ये डेजर्ट जो है बहुत ही यम्मी और टेस्टी बना था। जब भी आपके घर में कोई मेहमान वगैरह आए या कुछ दावत वगैरह हो तो आप इसको बना सकते हैं। ये 20 से 30 मिनट में जो है ये झटपट से ये डेजर्ट जो है बन जाता है और सबको ये पसंद आता है। और ये खाने में बिल्कुल shahi tukda जैसा है, लेकिन थोड़ा सा बनाने का तरीका इसका जो है वो अलग होता है। तो मैंने यहाँ पे जो खोया और दूध अच्छे से मिक्स करने के बाद ऊपर से डाल दी और यहाँ पे मैंने Kaju भी ऐड कर दी हूँ। तो आप अपने हिसाब से जो भी आपको ड्राई फ्रूट ऐड करना है वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसके ऊपर से हम थोड़ा सा जो है Condensed milk भी ऐड कर देंगे फ्रेंड्स और Tuti fruity ऐड कर देंगे। और ये हमारा यम्मी और टेस्टी Double Ka meetha हैदराबाद का फेमस डिश जो है बिल्कुल रेडी हो गया। आप इसको एंजॉय कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग को मेरी ये डेजर्ट की रेसिपी पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें। Thank you so much.